ओके गाइस तो साइद आपको पता नहीं होगा कि हमारी जो स्मार्ट इंडिया चैनल में उसमें पिक्सल एलिडी के सिवा और भी बहुत मतलब विजिटर है मतलब हो मोटो मेशन के जो सब्सक्राइबर है रहना हो हमारी चैनल पे है पूरे दो लाक बीस हजार तो उन लोगों को भी बहुत कमेंट आती रहती है तो आज का वीडियो जो है वो उनहीं लोगों के लिए है इसका मतलब यह नहीं के पिक्सल एलिडी वाले जो भी हमारे एंजिनियर्स वो यह वीडियो ना देखे क्योंकि यह लाइट के रिलेटेर में ही है और यह जो वीडियो है आपके बहुत यूसपूल भी आ सकती है तो इस वीडियो के साथ अंतक जरूर बने रहे चलिए सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें इस घंटी के आइकन को दबाएं औल सेलेक्ट करें हमारी सभी वीडियो सबसे पहल लाइट होती है घर के अंदर नहीं आउट्डोर की बात करा हूं मैं आउट्डोर में जो भी लाइट होती है वो कभी-कभी बंद करना हम भूल जाते है वह तो आपको पता है ठीक है इसके बारे में बहुत वीडियो हमारी चैनल पर अभी-अभी मैंने प्लेइलिस्ट बना जाए अब जूगार नहीं प्रोफिस्टनल तिक जुगार में क्या होता है जूगार की तरह होता है ट्रीक तो हम बता देते हैं लेकिन वह सही से पार्ड बाद ये वह गेरा मतलब कहीं कहां रखना हो सब मनलब बहुत मैंटें करना मुस्किल हो जाता है तो मैं आज रेडिम आपके समने लेकर आने वाला हूं वो जो प्रोड़क्ट है वो किसी भी लाइट को लाइट है नहीं कोई भी चीज हो उसे आटोमेटिक बना देगी आटोमेटिक कैसे कि जैसे मतलब सुभा होगी तो बंद हो जाएगा रात के टाइम पे वो सुरू हो जाएगा आटोमेटिक हात तो बंद बंद आपर इसका फटा फटा षट सेमत परचेस कर लेते है जयुआ जुआ ने स्वासाथ परड़क्ट इस रही बाद इसकी प्राइस की तो ये करीब 325 रुपे मुझे घर में आके पड़ गई ठीक है एकदम सिंपल है जाचे कि मालब कोई बाइक का कोई कोयल हो इस तरीके का दिखता है बट ये वाटर कूट है ठीक है वाटर रेजिस्टेंज है तो कोई टेंशन लेने की ज़र्वत अब आपको ख्याल कितना रखना है पता है कि जो भी लाइट सेना उसके उपर के हिस्से में लगाने मतलब लाइट की जो रोस्नी उसके पर नहीं पदनी चाहिए नहीं तो उसका उल्टा इफेक्ट हो जाएगा वो अनौफ-अनौफ कटप होता रहता है ठीक है इसलिए मैं आपको एडवांस में बता दे रहा हूं और मैं कोई भी वीडियो बना हूं तो ध्यान से आप देखोगे तो आपको मतलब सवाल ही नहीं होता कि कुछ पता नहीं चला कि यह वह मैं छोटी-छोटी चीजा भी दिखा देता हूं वीडियो ज़रूर थोड़ा लंबा हो जाता यह जो दुकान जब तक खुलेगी नहीं वह लाइट की स्वीच जो अंदर है तो वह अंदर मलब बंद कौन करेगा तो इसलिए इसी को हम आटोमेटिक करने वाले हैं तो चलो मैं अभी वही जाके आपको दिखाऊंगा तो गाइस यही लाइट को हमें आटोमेटिक करना है ठीक है और इसके अंदर कौन सी वाइरिंग लगेगी वह सब मैं आपको बताऊंगा देखो गाइस मैं अभी फटा-फट वाइरिंग बता दे रहा हूं यह जो आयरे ना वो में लाइन है यानि कि जो स्वीच ओन करने के पता नहीं आपको दीख रहा है कि नहीं लेकिन उधर लगी हुई है तो यह आपको भी पता चलगा अभी वाइरिंग तो इसमें थीन वाइर दिये हुए है ब्लू वाइर को हमारे एक तो LED का एक वाइर जॉइंट कर रहो दो और यहां से नेगेटिव वाइर जो भी नीचे कि उधर जॉइंट कर लेना है बस इतना सिंपल वाइरिंग है देखो देख लो एक बार यह स्क्रीन सोट भी ले सकते हो और पाउज करके भी देख सकते हो रेड वाइर डायर डायर लोड में जाएगा ब्राउन वाइर है वो नीचे से 220 वाल्ट का पॉजेटिव है यह और यह जो ब्ल्यू वाइर है वो नेगेटिव यानि की जालर में भी चला जाएगा ठीक है अब यहां इसको टैप कर देंगे अच्छे से और फिर यहां पर माउंट भी करना होगा इधर इधर माउंट कर देंगे क्योंकि वहां है तो मतलब उसको दीखना नहीं चाहिए नहीं अब रात के टाइम में रोशनी इधर नहीं पड़नी चाहिए तो यह जगा ठीक है फटाफट से वहां पर माउंट कर लेते हैं तो गाइस अब भी दीन है तो इसको चेक कैसे करेंगे तो मैं इसको बक्से के अंदर डाल देता हूं ताकि अंदेरा करना होगा ना आपको यह इसको बंचा जएक पंदो जाएगा फेरस अंदर डालते हैं इस तरीके से बह्त बढ़िया तरीके वीडियो में आपको बहुत ही मजा आया होगा और अच्छा लगा होगा और पुछ से उसक्ने को भी जड़ोर मिला है तो दोस्तो मैं ने नए वीडियो की notification आप चाहते हो सबसे पहले मिले तो bell का एकन जरूर दबा देना ठीक है ज्यादा तर बंदे bell का एकन नहीं दबाते तो उनको notification नहीं आएगी तो bell का एकन जरूर दबाए बाकि इस वीडियो को like करो जादस जादस शेयर करो और अब ही मिलते हैं हम ऐसे नहीं इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक लिए नमस्कार